नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Kumar Thanvi, voice modulation trainer at voice modulation training dot com और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel voice modulation training with Bharat Kumar Thanvi, जहां मैं आपको सिखाने आया हूं voice overs, dubbing, acting, anchoring, mimicry, singing और Radio Jockey से रिलेटेड टॉपिक्स पर। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेसिक्स बताऊंगा रिकॉर्डिंग स्टूडियो के बारे में। अगर आप एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट बनना चाहते हो, एक Dubbing आर्टिस्ट बनना चाहते हो या फिर एक सिंगर बनना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत जरूरी है। इनफैक्ट अगर आपको कुछ टेक्निकल प्रोफेशन में भी जाना है, जैसे साउंड इंजीनियरिंग, साउंड डिजाइनिंग, जो भी रिकॉर्डिंग स्टूडियो से रिलेटेड है, ये वीडियो आपको जरूर हेल्प करेगा। ओके, सो सबसे पहले जब आप रिकॉर्डिंग स्टूडियो में आते हैं, है ना, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक माइक है, ठीक है। अब ये जो माइक है और जो नॉर्मली आपने माइक्स देखे होंगे, जैसे आपने किसी फंक्शन में देखा होगा, आपके कंपनी के किसी प्रेजेंटेशन में देखा होगा, स्कूल कॉलेज के किसी फंक्शन में देखा होगा, वो जो नॉर्मल माइक्स होते हैं वो होते हैं डायनेमिक माइक्स। वो उसके कुछ डायनेमिक्स अलग होते हैं, कुछ टेक्निकली चीजें अलग होती है उसमें। और यहाँ जो होता है इसे कहते हैं कंडेंसर माइक। ओके, सो दोनों में एक बेसिक डिफरेंस होता है, वो हमें पता होना चाहिए। डायनेमिक माइक जो यूजुअली हम लोग देखते हैं ऑर्केस्ट्रा में या जो भी एग्जांपल्स मैंने आपको दिए, उसका आ, उसकी खासियत ये होती है कि अगर आप वो माइक को पास रखेंगे, कुछ गाएंगे कुछ बोलेंगे तो ऑडियंस को सुनाई देगा। अगर आप थोड़ा भी दूर रखेंगे तो आवाज नहीं आएगी, ठीक है। इनफैक्ट कुछ सेटिंग्स भी हम कर सकते हैं, लेकिन condenser mic on the contrary बहुत सेंसिटिव होता है, ओके, और बहुत बेसिक चीजें, बहुत ही माइन्यूट चीजें ये पकड़ लेता है, ठीक। इसकी गेन कैपेसिटी काफी हाई होती है, इसलिए आपने बहुत सारे जैसे कहते हैं रियलिटी शोज जो होते हैं, Singing रियलिटी शोज, उसमें एक लास्ट टेन या टॉप टेन, टॉप एट में जो आते हैं Singing रियलिटी शोज में, उनका एक स्टूडियो राउंड भी होता है कि स्टूडियो में उन्होंने कैसे गाया, स्टूडियो में कैसा साउंड आ रहा है, है ना, क्योंकि बहुत सारी चीजें पता चलती है रिकॉर्डिंग स्टूडियो में। आपकी वॉइस के pitch, tone, clarity, modulation, diction, pronunciation, आपकी वॉइस की रेंज, थ्रो बहुत क्लियरली पता चलती है। आपकी वॉइस का टेक्सचर कैसा है वो भी बहुत क्लियरली पता चलता है। ओके, अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो आप देख रहे हो, ये जो गोल सी चीज है, ये इसे कहते हैं पॉप फिल्टर। ओके, अब पॉप फिल्टर का क्या कमाल है, जैसे कि कुछ ऐसे साउंड्स होते हैं प, फ, भ, है ना, ये कुछ ऐसे साउंड्स हैं जहां पे हम होठ बंद करते हैं और जब होठ खोलते हैं बहुत सारी हवा निकलती है, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बताया ये जो माइक होता है बहुत सेंसिटिव होता है। अब जैसे अगर जैसे मेरे नाम में है भरत कुमार में भ है, अगर अभी मैं अगर बोलूं इसमें मेरा नाम भरत कुमार है, अब भ पे अगर थोड़ा स्ट्रेस दे दूं थोड़ा एनर्जी के साथ, तो वहां पे स्पीकर्स में कंट्रोल रूम है, जैसे ये Dubbing रूम है, सामने कंट्रोल रूम है जिसे कंसोल रूम भी कहते हैं, मॉनिटर रूम भी कहते हैं, वहां पे साउंड इस तरीके से आएगा, मेरा नाम भुप कुमार है, भुप, एक ब्लो आएगा, इसे ब्लो कहते हैं। तो ये चीज इसलिए होती है क्योंकि ये जो माइक है काफी सेंसिटिव रहता है, इसमें आपकी हवा जब वो कैप्चर होती है तो हवा का साउंड आता है, ना कि जो साउंड आप सोच रहे हो। इसलिए उस हवा को कम करने के लिए ये पॉप फिल्टर लगाया जाता है ताकि वो हवा कम आए, ब्लोज कम आए। ठीक है, जैसे बहुत सारे आ, बार आप अगर कोई ऑडिशन देने जाओगे, कोई बोलेगा ब्लोज आ रहे हैं, तो आप सोचोगे कहाँ से आ रहे हैं, तो इसका ये कारण होता है। फिर सेकंड चीज, जब आप रिकॉर्डिंग करते हो, जैसे आप देख रहे हो मेरे हाथ में एक स्क्रिप्ट है, आपको आपकी पोजीशन ले लेनी है। ठीक है, आपको बहुत कंफर्टेबल रहना है, चाहे आप हाथ में पकड़ो, मैं यूजुअली राइट हैंड में पकड़ता हूँ आई लेवल पर, है ना। कुछ लोग स्क्रिप्ट स्टैंड का इस्तेमाल करते हैं, जो भी हो आपको बहुत कंफर्टेबल रहना है। आप स्क्रिप्ट हाथ में पकड़िए या स्टैंड पे रखिए। अगर आप हाथ में पकड़ते हैं then you have to make sure कि इस तरीके से ना हिलाएं आप उसको, फिर उसमें भी साउंड आ जाएगा कागज का। जब आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो ये जो साउंड है, तो यहाँ तो इतना साउंड नहीं आपको समझ में आ रहा होगा, लेकिन जब ये कंडेंसर माइक पे बजता है और कंट्रोल रूम में जब सुनाई देता है, बहुत क्लियरली एक बड़ा साउंड आता है इसका। फिर उसके बाद जब आप शुरू करते हो, you have to make sure कि आपने पानी पिया हुआ है, okay, your body is hydrated, you are not running out of breath, और सफिशिएंट अमाउंट ऑफ इंटेक है आपका वाटर का। आपको जो रिकॉर्डिंग uh, स्टूडियो में जो टेम्परेचर है, you are comfortable with that. अगर आपको गर्मी लग रही है तो हर रिकॉर्डिंग स्टूडियो में बाहर अंदर दोनों तरफ ए सी लगा होता है, ओके, सो आप ए सी चालू कर सकते हैं, ओके, उसको दस पंद्रह मिनट चला लीजिए, थोड़ा सा टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए, फिर आप स्टार्ट कर सकते हैं, है ना। और इसके बाद ऐसा नहीं कि अगर कोई लंबी स्क्रिप्ट है तो आपको करते ही जाना है करते ही जाना है, आपको पसीने छूट रहे हैं आपके, तो ज़रूरी नहीं है, you can take a break. आप फिर से ए सी ऑन कर सकते हैं, you can take a break. फिर से आप माइक पे आइए, जो लास्ट लाइन आपसे छूट गई थी लास्ट लाइन आप सुनिए और उसके बाद आप कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। सो ये है कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स। एक और टिप मैं देना चाहूंगा, जब भी हम स्क्रिप्ट पकड़ते हैं, स्क्रिप्ट परफॉर्म करते हैं, अब जैसे कहीं पे कुछ फंबल हो गया, कहीं पे कोई लाइन हम मिस कर गए या वर्ड मिस कर गए या ठीक तरीके से नहीं बोली, या हमें लगता है कि ये चीज मुझे जैसी बोलनी थी वैसे नहीं बोली, तो ऐसा नहीं करना है आपको कि बस चलते ही जाना है चलते ही जाना है, ऐसे नहीं। You can take a pause, आप रिपीट बोल सकते हो, बहुत सारे आर्टिस्ट रिपीट बोलते हैं, और फिर से वो लाइन जहां पे आपको लग रहा है करेक्शन करना है, वो लाइन फिर से आप शुरू करके आगे बढ़ सकते हो। ओके दोस्तों, तो इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे मैं वीडियोस अब बनाते रहूंगा, आगे और भी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे।
हमारी चैनल हमारे चैनल का नाम है voice modulation training with Bharat Kumar Thanvi. और अगर आपको voice overs, dubbing, anchoring, acting, stand up comedy, mimicry, singing, radio jockey, इन सारे फील्ड्स में इंटरेस्ट है तो ज़रूर आप दिए हुए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। और हम बहुत सारे शहर में, बहुत सारे मेजर सिटीज इन इंडिया में हम लोग कंडक्ट करते हैं हमारे दो दिन के वर्कशॉप्स। तो ज़रूर आप अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमारे website voice modulation training dot com पर शेयर कर सकते हैं। So till then it's bye bye, जय हिंद।